Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आज हम 12th का mathematics पढ़ेंगे और 12th maths में आज हम एक न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे, डिफरेंशियल इक्वेशन, अवकल समीकरण। देखिए, अभी तक हमारा कैलकुलस का कंप्लीट हो गया सिलेबस। हम लोगों ने इससे पहले आपको निश्चित समाकलन का पूरा कर दिया, निश्चित समाकलन का अनुप्रयोग पूरा कर लिया। अब हम पढ़ेंगे डिफरेंशियल इक्वेशन, अवकल समीकरण। mathematics के वीडियो हमारे कंप्लीट बाइलिंगुअल हैं, आपको पता है कि हिंदी इंग्लिश मीडियम को हम कंबाइंड लेके इस क्लास में पढ़ाते हैं। डिफरेंशियल इक्वेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आपके कैलकुलस का 12th class का सिलेबस का कैलकुलस का लास्ट टॉपिक है। और ये एक ऐसा चैप्टर है जहां पर आप जितना भी कैलकुलस पढ़े हैं, बिगनिंग से लेके अभी तक जो कुछ भी आपने कैलकुलस में पढ़ा है, एक तरह से उसका यूज़ हो जाता है। आपको डिफरेंशिएशन कितना आता है, आपको इंटीग्रेशन कितना आता है, यह सब का यूज़ हो जाता है। तो आपका पूरा यहाँ पर एक रिवीजन होना है, रिवीजन प्रैक्टिस होना है आपका। मेरा आपको सजेशन है कि आपका पीछे बहुत अच्छा तैयार है तो बहुत अच्छी बात है, यहाँ पर आपका रिवीजन हो रहा है। और बाय the way आपको पीछे प्रॉब्लम है तो आप डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन का एक बार ज़रूर रिविज़न कर लीजिए, क्योंकि 12th का मेजर सिलेबस यही है आपका। आगे चल के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी, आपके आईआईटी में भी, और यदि आप एनडीए के लिए प्रिपेयर हो रहे हैं तो वहाँ भी यह टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज हम स्टार्ट करते हैं डिफरेंशियल इक्वेशन, अवकल समीकरण। देखिए, अवकल समीकरण सामान्य रूप से समीकरण का आप मतलब जानते हैं। इक्वेशन mathematics में सामान्य रूप से इक्वेशन या समीकरण का मतलब क्या होता है? एक ऐसा रिलेशन जिसके हेल्प से उसमें जो चर राशि, उसमें जो वेरिएबल है, उसके हम वैल्यू फाइंड कर सकें। जैसे 2x + 3 equal to मान लो आपको 5 पता है। सपोज हमको mathematics में इस तरह से पता है कि 2x + 3 equal to 0, तो यहाँ से आप निकाल लेते हैं x equal to -3/2। यह एक इक्वेशन है। या अपने पास दो वेरिएबल हो, x y हो, तो दो समीकरण चाहिए। एग्जैक्टली उसी तरह से हमारे कैलकुलस में क्या होता है कि जो एक रिलेशन है, रिलेशन है जो डेरिवेटिव्स के फॉर्म में दिया रहेगा, dy by D x के फॉर्म में दिया रहेगा या d2y by d x square के फॉर्म में रहेगा, या तो सिंगल आर्डर डिफ्रेंशिएशन हो या सेकंड आर्डर हो या थर्ड आर्डर हो, उसको हम सिंप्लीफाई करके उसको सॉल्व करके जब उसको y के फॉर्म में लिख लेते हैं तो वो क्या कहलाता है, उसका डिफरेंशियल इक्वेशन कहलाता है। क्लियर। तो डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्व करने का मतलब ये है। तो यहाँ पर सबसे पहले देखो, ये बहुत टेक्निकल टॉपिक है, बहुत ध्यान से आप समझना। आज के क्लास में मैं आपको इसके बेसिक्स बता रहा हूँ, फिर कंटिन्यूअस कई क्लास इसके बनाने होंगे अपने अलग अलग टाइप के डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए। तो सबसे पहले मैं आप डिफरेंशियल इक्वेशन को आपको पहचानना आपको बता दूं कि किस तरह से हम डिफरेंशियल इक्वेशन को आप पहचानते हैं। तो डिफरेंशियल इक्वेशन मान लो हम किसी भी तरह से लिख रहे हैं, मान लो इस तरह से हमने कोई डिफरेंशियल इक्वेशन लिखा dy by d x plus y plus 3 equal to 0, यह एक डिफरेंशियल इक्वेशन है। यहाँ पर ये एक डिफरेंशियल इक्वेशन आप देख रहे हो, इस फॉर्म में हम इसको लिख सकते हैं, या फिर मैं कई एग्जाम्पल लिख रहा हूँ। सपोज मैं यहाँ पर लिखा d2y by d x square plus 5 d y by d x, clear, plus 7 equal to 0। इस तरह से हमने कुछ रिलेशन यहाँ पर लिखे। ये सब डिफरेंशियल इक्वेशन के फॉर्म है कि इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं। तो डिफरेंशियल इक्वेशन इस तरह से होता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात हमको यहाँ पर जो पहचानना है डिफरेंशियल इक्वेशन में वो है इसका ऑर्डर और डिग्री। ये पहला टॉपिक है जो आपको एग्जाम में 1 मार्क्स का या कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जा सकता है, जिसमें हमको पहचानना होता है ऑर्डर। ऑर्डर को हम हिंदी में बोलेंगे कोटि, और दूसरा डिग्री जिसको हम हिंदी में कहेंगे घात। ऑर्डर और डिग्री पहचानना। तो डिफरेंशियल इक्वेशन का किसी भी अवकल समीकरण का ऑर्डर और डिग्री होता क्या है, देखो ध्यान से समझना। ऑर्डर और डिग्री का मतलब होता है कि आपने किसी डिफरेंशियल इक्वेशन को लिखा है और उस डिफरेंशियल इक्वेशन में ऑर्डर का मतलब वह कितने बार मैक्सिमम, अधिकतम कितने बार वह डिफरेंशिएट हुआ है, अधिकतम कितने बार वह डिफरेंशिएशन होता है, वो उसका क्या कहलाता है, ऑर्डर कहलाता है। और मैक्सिमम टाइम मतलब जो ऑर्डर होगा उस ऑर्डर का जो पावर होगा, उसका जो घात होगा, वो क्या कहलाता है, उसका डिग्री कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर देखो, इस एग्जाम्पल में मैं लिख रहा हूँ, तो इस एग्जाम्पल में मैं आपको ऑर्डर और डिग्री लिख रहा हूँ। तो यहाँ पर देखो ऑर्डर सबसे अधिक बार कितना हुआ है ये, जो कि एक बार है, तो इसका ऑर्डर कितना हो जाएगा, इस डिफरेंशियल इक्वेशन में इसका ऑर्डर 1 हो जाएगा। यहीं पर मैं आपको कामा लगा के लिख लूँ, पहला वाला ऑर्डर है और दूसरा वाला डिग्री होगा। अब डिग्री देखो तो dy by D x का जो पावर कितना है, तो टोटल इसका पावर क्या है, 1 है, तो इसका ऑर्डर भी 1 हो जाएगा और डिग्री भी 1 हो जाएगा। मतलब फर्स्ट ऑर्डर और फर्स्ट डिग्री का वह डिफरेंशियल इक्वेशन है। क्लियर। अब देखो इस डिफरेंशियल इक्वेशन में देखो तो यहाँ से सबसे अधिक बार इसका हुआ है 2 टाइम्स हुआ है और इसका टोटल पावर कितना है 1, तो इसका ऑर्डर इसका ऑर्डर 2 हो जाएगा और उसका डिग्री कितना हो जाएगा 1। क्यों अब इसको नहीं लेंगे, इसको लेंगे। इस तरह से इसका ऑर्डर और डिग्री निकाला जाता है। लेकिन यहाँ पर ऑर्डर निकालने में तो प्रॉब्लम नहीं है, डिग्री निकालने में या ऑर्डर या डिग्री में एक महत्वपूर्ण बात यह है कि डिफरेंशियल इक्वेशन इस रूप में होना चाहिए कि इसका जो पावर है, जिसका आप डिग्री निकाल रहे हो, जिस ऑर्डर का आप डिग्री निकाल रहे हो, वह रेशनल नंबर में नहीं होना चाहिए। जैसे पावर 3/2 नहीं होना चाहिए या रूट वगैरह में नहीं होना चाहिए, उसको इंटीजर होना चाहिए, पूर्णांक होना चाहिए, तभी आप उसका ऑर्डर और डिग्री निकाल पाओगे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं उस तरह का एक एग्जाम्पल लिख रहा हूँ, फिर कुछ क्वेश्चन की आपको प्रैक्टिस करा दूंगा तो और अच्छा समझ में आएगा। ये तो मैं आपको इसका कॉन्सेप्ट बताया फंडामेंटल। अब यहाँ पर मैं एक एग्जाम्पल लिख रहा हूँ, इस एग्जाम्पल में वो पावर रेशनल फॉर्म में रहेगा, ठीक है। जैसे p equal to एक रिलेशन है अपने पास, 1 plus dy by dx का whole square, 1 plus dy by dx, 1 plus dy by dx का होल स्क्वायर और इसका होल पावर 3/2 और अपान में है d2y by dx square, d2y by dx square. अब इसका आपको ऑर्डर और डिग्री निकालना है, यहाँ पर इसको सिंप्लीफाई करूंगा मैं। अब इसका आपको ऑर्डर और डिग्री निकालना है, तो चूंकि आप यहाँ पर देख रहे हो कि इसका पावर कितना है, 3/2 है, और मैंने अभी रूल में क्या बताया कि पावर इंटीजर होना चाहिए, पूर्णांक होना चाहिए। यदि पावर रेशनल नंबर हो, माने परिमेय संख्या के रूप में हो या रूट्स वगैरह के रूप में हो, तब वहाँ पर उसका ऑर्डर डिग्री, तो पहले उसको हमको सिंप्लीफाई करना होता है। तो नेचुरली आप यहाँ पर देख रहे हो कि इसका पावर 3/2 है, वो पूर्णांक कब होगा, जब दोनों साइड का होल स्क्वायर कर दें। होल स्क्वायर करेंगे तो 2 हट जाएगा, तो स्क्वायरिंग बोथ साइड, दोनों साइड का क्या करोगे, स्क्वायर, तो पी स्क्वायर यहाँ से हो जाएगा क्या, 1 प्लस dy। ये अच्छा एग्जाम्पल है, इससे सब क्लियर हो जाएगा। ये पावर 3 और अपान में ये है d2y upon dx square, इसका भी हो जाएगा होल स्क्वायर। अब देखो इस पूरे रिलेशन में कहीं पर भी पावर क्या है, रेशनल फॉर्म में नहीं है। अब यहाँ पर हमको ऑर्डर और डिग्री निकालना है, तो ध्यान देना मैं क्या बोला, ऑर्डर मतलब जिसका अधिकतम बार डिफ्रेंशिएट हुआ हो, तो यहाँ पर d2y by dx square, that means ये लिया जाएगा किसके लिए, ऑर्डर के लिए ये लिया जाएगा, और इसी का जो पावर होता है वो डिग्री होता है। अब इसको देखने की जरूरत नहीं, इसका पावर तो 6 हो रहा है, यदि इसको एक्सपांड करेंगे तो पावर 6 हो रहा है, लेकिन देखो चूंकि यह क्या है, ऑर्डर में नहीं है, ऑर्डर वाले डिफ्रेंशिएशन के पावर को लेना है। ये बहुत कंफ्यूजन वाला बात है, ध्यान रखना, अदरवाइज कई बार स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर यहाँ तो पावर 6 हो रहा है तो डिग्री 6 होना चाहिए, उसका डिग्री नहीं लेंगे, डिग्री इसका लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये 2 है इसका पावर, तो नेचुरली आप समझ सकते हैं यहाँ पर क्या वैल्यू हो जाएगा इसका, इसका ऑर्डर होगा 2 और डिग्री होगा 2, यह भी 2 2 होगा, तो 2 ऑर्डर और 2 डिग्री हो जाएगा। ओके, इस तरह इसका ऑर्डर और इसका डिग्री दोनों भी 2 होगा। क्लियर?
तो यहाँ इतना आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से ऑर्डर और डिग्री फाइंड करते हैं। एक आध दो एग्जाम्पल मैं और इस तरह के लिख देता हूँ जो इस तरह के पावर वाले हैं, ताकि आपको किसी भी तरह का कंफ्यूजन ना हो और कंप्लीट हो जाए। फिर अपने बुक से आप क्वेश्चन की इसकी प्रैक्टिस कर लेना। सपोज इस तरह से हमारा कोई क्वेश्चन है, ये है d2y by dx square, d2y by dx square equal root of 1 plus root of 1 plus dy by dx, यह क्वेश्चन है। तो आप समझ सकते हैं, आसान है, अब आपको समझ में आ गया होगा, बहुत कठिन चीज़ नहीं है ये। आर्डर और डिग्री पहचाना, लेकिन एग्जाम्पल में आता है। देयरफॉर देखो अब इसमें ये रूट लगा हुआ है, तो ये रूट के कारण क्या होगा, इसमें हम आर्डर डिग्री नहीं निकाल सकते, तो रूट को हटाना होगा अपने को। रूट को हटाने के लिए दोनों साइड का होल स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा d2y by dx square का होल स्क्वायर इक्वल टू, इसका रूट हट जाएगा तो 1 प्लस dy by dx। अब यहाँ पर आप निकाल सकते हो, तो यहाँ पर जो आर्डर होगा, वैसे हिंदी मीडियम वाले भी आर्डर ही कहो, कोटि बहुत उटपटांग लैंग्वेज है, डिफिकल्ट लगता है मुझे तो डिफिकल्ट लगता है, आर्डर ही बोलो। तो आर्डर कितना होगा इसका 2, क्योंकि ये मैक्सिमम 2 टाइम डिफरेंशिएशन है, और इसका जो हायर पावर है वो डिग्री ये 2 कहलाता है, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो अब आप समझ सकते हैं कि इस तरह से आर्डर और डिग्री निकाला जाता है, ठीक है। तो आप लोग क्या करना, अपने आपके बुक में पहले इसमें इसके आर्डर और डिग्री का एग्जाम्पल दिया होगा, कुछ और इम्पॉर्टेंट जैसा हो तो मैं देख लेता हूँ, बाकी सब ऐसे ही निकलेगा इसका, ठीक है। बस सभी क्वेश्चन ऐसे ही हैं, आर्डर डिग्री इतना बता दिया, इसमें आपको दिक्कत नहीं। मैं जो भी देख रहा हूँ सब इससे आसान है, बल्कि एक क्वेश्चन और मैं देख दे, ये सब NCERT में पूछे गए क्वेश्चन है। 1 plus dy by dx whole square, 1 plus dy by dx का 1 plus dy by dx whole square equal to r square d2y by dx square equal to r square d2y by dx square का होल पावर 2/3 का होल पावर 2/3। क्लियर। अब इसका क्या करेंगे, इसको हटाना है अपने को, तो दोनों तरफ का क्या करना पड़ेगा अपने को, क्यूब करना पड़ेगा। That implies दोनों साइड का क्यूब करेंगे तो 1 प्लस dy by dx का होल स्क्वायर, इसका होल क्यूब, इसका होल क्यूब हो गया, इसका होल क्यूब करेंगे तो r square d2y by dx square, cube करने से क्या बचेगा 2। तो यहाँ से नेचुरली आप समझ सकते हैं कि मैक्सिमम टाइम डिफरेंशिएशन यह हुआ है, तो ऑर्डर इसका हो गया, ऑर्डर हो गया 2 और डिग्री भी 2। तो ये है ऑर्डर और डिग्री फाइंड करना। इस तरह से आपने देखा कि आप ऑर्डर और डिग्री, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बोर्ड एग्जाम में मल्टीपल चॉइस में या एक नंबर के क्वेश्चन पूछता है कि दिए गए अवकल समीकरण का कोटि और घात क्या होगा, ऑर्डर और डिग्री क्या होगा। तो आप ध्यान में रखना इस तरह से। खासकर ये जो मैंने पावर 3/2 3 वाला बताया है, ये जो क्वेश्चन बताया ये ठीक है, या फिर ये क्वेश्चन बताया रूट वाला, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि जनरली जब एग्जाम में आता है तो एकदम सीधा सीधा नहीं देता। तो एक बार रिपीट करता हूँ, ध्यान से सुनो। ऑर्डर का मतलब होता है उस डिफरेंशियल इक्वेशन में, उस अवकल समीकरण में जो सबसे बड़ा, माने जो सबसे अधिक बार डिफ्रेंशिएट हुआ रहता है वो क्या कहलाता है, उसका ऑर्डर कहलाता है या डिग्री कहलाता है, सॉरी ऑर्डर कहलाता है। और उसका जो पावर होता है, उसमें जो घात लगा होता है वो उसका डिग्री कहलाता है। ओके, इतना समझ सकते हैं आप इस तरह से। जैसे मान लो, ठीक है, क्लियर है, पावर 4 भी हो सकता है। Now next, अब हमको यहाँ पर देखना है, सबसे पहले देखो इसमें शुरुआत में जो क्वेश्चन का पैटर्न है वो है डिफरेंशियल इक्वेशन क्रिएट करना। पहले हमको अवकल समीकरण बनाना है, फिर अवकल समीकरण को वेरीफाई करने वाले क्वेश्चन है। इसके बाद हम पढ़ेंगे अवकल समीकरण को हल करना। तो अवकल समीकरण को हल करने के फिर बहुत से प्रकार हैं, मतलब बहुत से पैटर्न हैं, उसको एक एक करके हर वीडियो में मैं एक या दो, ज़्यादा डिफिकल्ट रहेगा तो एक और इजी रहेगा तो दो पैटर्न को आपको समझाऊंगा, ताकि आपको, जैसे मैंने प्रीवियस वीडियोस में आपको step by step step by step मैंने सबको समझाया, उसी तरह से आपको एक एक पार्ट में समझाऊंगा। क्योंकि mathematics को अच्छा कमांड करने का मेरा जहां तक एक्सपीरियंस है, बहुत सारी चीज़ों को एक साथ पढ़ लेने के बजाय पार्ट पार्ट में उसमें 100% कमांड करते हुए आगे बढ़ना चाहिए। एक टॉपिक लिया, एक कॉन्सेप्ट को लिया, उसमें पूरा 100% कमांड किया, फिर आगे गए। ऐसा नहीं कि थोड़ा यहाँ पढ़ लिए, थोड़ा वहाँ पढ़ लिए, थोड़ा वहाँ पढ़ लिए, कुल मिला के फिर ढंग से कुछ भी बनता नहीं। तो मेरा खुद भी पढ़ाने का तरीका भी ऐसे ही है और आपको उसी तरीके से पढ़ना भी चाहिए। ओके, चलो अब हम देखते हैं formation of differential equation. Formation of differential equation कि आप डिफरेंशियल इक्वेशन बनाएंगे कैसे।
Formation of differential equation, formation मतलब क्या करना, डिफरेंशियल इक्वेशन का निर्माण करना, बनाना। अभी हम पहले सीखेंगे कि डिफरेंशियल इक्वेशन बनाते कैसे हैं, फिर बाद में देखेंगे कि डिफरेंशियल इक्वेशन होता है उसको सॉल्व कैसे करते हैं, ठीक है। तो डिफरेंशियल इक्वेशन का फॉर्मेशन का मैं कुछ एग्जाम्पल के फॉर्म में आपको सबसे पहले बता दूं कि किस तरीके से। वैसे इसका जो वर्किंग स्टेप है वो ये है, मैं आपको थोड़ा वर्किंग स्टेप समझा देता हूँ। वर्किंग स्टेप्स, तो सबसे पहले काम क्या करना है आपको, आपको गिवन होगा, आपको गिवन होगा एक y, मतलब y equal to function of x, y क्या है, x के फॉर्म में आपको एक फंक्शन दिया होगा, ठीक है। सेकंड कंडीशन में क्या करना है, उसको डिफ्रेंशिएट करना है। Now differentiate मतलब क्या करोगे आप, dy by dx find करोगे, ठीक है। और dy by dx find करने के बाद जो रिलेशन आपको मिल जाएगा वो रिलेशन उसका डिफरेंशियल इक्वेशन हो जाएगा, और या वहाँ से आपको क्या करना है, कांस्टेंट को रिमूव करना है। मैं कुछ एग्जाम्पल लेके आपको समझाऊं तो ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा आपको। मैं कुछ एग्जाम्पल लेके इसका एक एग्जाम्पल समझाता हूँ। इसके बाद क्या करना है, इसको सिंप्लीफाई करना है। सिंप्लीफाई करोगे, सरल करोगे तो आपको डिफरेंशियल इक्वेशन मिल जाएगा। तो पहला जो क्वेश्चन का हमारा पैटर्न है वो वेरिफिकेशन का क्वेश्चन है। जैसा इस तरह के क्वेश्चन NCERT के क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, इस पैटर्न का क्वेश्चन ध्यान देना। ये है वेरीफाई the function, उसी फॉर्म में लिख देता हूं मैं, verify the function y equal to e to the power x plus y to the power x plus 1। Actual में ये हो गया, ये गिवन फंक्शन हो गया। अब इस गिवन फंक्शन में सीधा डिफरेंशियल इक्वेशन का क्रिएट करने के बजाय वो बोल रहा है कि is the solution of, verify the function this is the solution of, solution आप बोला है y double dash minus y dash equal to 0, solution of y double dash minus y dash equal to 0। ये हमारा क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन को ध्यान समझो। अब इतना हिंदी वाले परेशान मत होना ना, इतना में कई लोगों का कमेंट्स आने लगता है कि सर आप हिंदी में प्लीज़ पढ़ा दीजिए। लिखा बस हूँ भैया, हिंदी में बोल, इंग्लिश में बोल तो पूरा हिंदी में रहा हूँ, ठीक है। तो उतने में परेशानी आना चाहिए। और इतना भी आप इंग्लिश से भागोगे और maths के स्टूडेंट हो तो भैया आगे चल के बड़ी परेशानी है। इसलिए मैं एक बात बताऊं आपको, आप जितने भी हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं वो इस क्लास में, बाइलिंगुअल क्लास में आप इंग्लिश के साथ पढ़ रहे हैं, ये आप लोग के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। अदरवाइज शुद्ध हिंदी में यदि मैं आपको पढ़ाऊँ तो आगे चल के आप इंजीनियरिंग में या किसी भी हायर एजुकेशन के लिए जाएंगे तो परेशानी होगी। तो इतना इंग्लिश समझने का आप कोशिश करो, नहीं तो मेरा क्या, मैं तो हिंदी में लिख दूँ पूरा, लेकिन मेरा आपको सजेशन है कि आपको mathematics में कम से कम इतना बाइलिंगुअल होना पड़ेगा कि आप maths के चीज़ों को इंग्लिश में समझ सको। तो इससे डरो नहीं भाग, क्योंकि कई कमेंट्स में पढ़ता हूँ तो बोलते हैं सर प्लीज़ हिंदी में पढ़ा दीजिए। मैं पढ़ा दूंगा, लेकिन पढ़ा भी रहा हूँ उसमें क्या, अब इसको मैं हिंदी में आपको बता रहा हूँ। Verify the function, this is the solution of this, मतलब इसका पुष्टि करो या इसको सेटिस्फाई करो कि ये जो फंक्शन है वो इसका एक सॉल्यूशन है। क्वेश्चन में आपको पूछ रहा है कि ये जो फंक्शन है ये इसका एक सॉल्यूशन है, ये हमको प्रूफ करना है। तो कैसे प्रूफ करेंगे इस तरह का क्वेश्चन को? हम इसमें से वैल्यू फाइंड करेंगे। जैसे इसमें y double dash मतलब दो बार डिफ्रेंशिएशन हुआ है, y dash मतलब एक बार डिफ्रेंशिएशन होना है, तो हम y dash और y double dash निकालेंगे और इसमें पुटअप करेंगे लेफ्ट हैंड साइड में। यदि वो जीरो हो जाए तो वह फंक्शन उसका एक सॉल्यूशन है, ये प्रूफ हो जाएगा। मतलब this is the solution, ये सॉल्यूशन है इस डिफरेंशियल इक्वेशन का, इस डिफरेंशियल इक्वेशन का एक सॉल्यूशन है। मतलब यदि मैं इसको डबल डैश के फॉर्म में अजीब लग रहा हो आपको, तो इसका मतलब क्या है, d2y by dx square minus dy by dx equal to 0। देखो यह एक इक्वेशन है, यह एक डिफरेंशियल इक्वेशन है और हमको प्रूफ करने क्या बोल रहा है कि ये इसका सॉल्यूशन है। और अभी मैं आपको क्या बताया हूँ कि इसको इस फॉर्म में लाना सॉल्यूशन होता है और इसको इस फॉर्म में लाना डिफरेंशियल इक्वेशन क्रिएट करना होता है। मैंने हेडिंग लिखा है formation of the differential equation, मतलब इसको हम इस रूप में लाएंगे वो उसका डिफरेंशियल इक्वेशन हो जाएगा, उसको सेटिस्फाई करने बोला है। तो ये बहुत आसान क्वेश्चन है, शुरुआत शुरुआत का क्वेश्चन है, NCERT का क्वेश्चन है। देखो ये इसका सॉल्यूशन अब मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ, दो लाइन का है। देखो तो सबसे पहले हमने फंक्शन को ले लेंगे, since y equal to e to the power x plus 1, ये हो गया, ये हमारा क्वेश्चन है। अब हमको इसको सेटिस्फाई करना है तो एक बार डिफ्रेंशिएट करेंगे, now differentiate. अब यदि हम इसको अवकलन कर दें तो अवकलन करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये dy by dx equal to क्या हो जाएगा, ये e to the power x और इसका 1 का 0। अब इसको अगेन डिफ्रेंशिएट कर दें, यदि हम इसको पुनः डिफ्रेंशिएट कर दें तो क्या हो जाएगा, d2y by dx square equal to फिर e to the power x हो जाएगा, क्योंकि e to the power x को जितने बार भी डिफ्रेंशिएट करो उतने बार क्या हो जाता है, वो e to the power x हो जाता है। अब यहाँ पर देखो इसमें से इसको मैं माइनस कर दूं ठीक है, ये रिलेशन नंबर फर्स्ट है और ये रिलेशन नंबर सेकंड है। या मैं इस वैल्यू को यहाँ पर पुट कर दूँ, कई तरीके से बात कर सकते हैं। ठीक है, तो सेकंड में मैं फर्स्ट को माइनस कर दिया, सेकंड माइनस फर्स्ट, तो इसमें से इसको माइनस करूँगा तो ये हो जाएगा d2y by dx square और माइनस ये होगा dy by dx और इक्वल यहाँ पर देखो ये e to the power x इस e to the power x के साथ में कैंसिल आउट होके जीरो हो जाएगा और ये प्रूफ हो जाएगा जो मैंने लिखा है। या डैश के फॉर्म में लिखना चाहो तो y double dash minus y dash equal to 0, इस तरीके से ये प्रूफ हो जाएगा। ओके, तो ये verify the function is the solution of this, कुछ नहीं रखा है। इस पैटर्न में क्वेश्चन आसान है, शुरुआत में जो क्वेश्चन दिए है वो आसान है। मेन है Differential Equation को सॉल्व करना, मतलब इसको लेके ये लाना, ये महत्वपूर्ण बात है जो आगे के क्लास में हम पढ़ेंगे। आज तो इसका बेसिक फंडामेंटल है, क्लियर। तो ये हो गया फॉर्मेशन। तो फॉर्मेशन के लिए क्या मैंने वर्किंग रूल बताया कि आपको क्या होगा, y दिया रहेगा, उसको आपको डिफ्रेंशिएशन करना है, उसको सिंप्लीफाई करना है। डिफ्रेंशिएशन एक बार भी करना पड़ सकता है, फर्स्ट ऑर्डर का है तो दो बार भी करना पड़ता है, सेकंड ऑर्डर का है तो तीन बार भी करना पड़ता है, थर्ड ऑर्डर का हो तो इस तरह से एन टाइम्स तक उसको डिफ्रेंशिएट किया जा सकता है। ओके, तो ये है, इसको ध्यान से देखिए एक बार। एक आध दो क्वेश्चन वेरिफिकेशन वाले और बता देता हूं मैं। वेरीफाई वाले क्वेश्चन बहुत आसानी से बन जाएंगे, आप उसको, उसमें कुछ है ही नहीं है। Okay, next question, verify the function. यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन में फंक्शन को दिया हुआ है y equal to e to the power minus 3x, y equal to e to the power minus 3x is a solution. अब समझ गए हो आप, सॉल्यूशन ऑफ किसका सॉल्यूशन है प्रूफ करने, सब NCERT क्वेश्चन है ना। d2y by dx square solution of d2y by dx square plus dy by dx minus 6y plus dy by dx minus 6y equal to 0 is the solution of this minus 6y equal 0। ये जो फंक्शन है ये इसका एक सॉल्यूशन है, ये हमको प्रूफ करना है इसको। ओके, अब देखो इसका सॉल्यूशन, ये वेरिफिकेशन वाला बस एक दो क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ, कर लोगे, उसमें कुछ नहीं करना होता है एक्चुअल में, आपको डिफ्रेंशिएट करके जो दिया उसको वैल्यू को पुट करना है, सेटिस्फाई करना है। और इतना कैलकुलस पढ़ने के बाद तो ये सब टाइम पास वर्क है, ओनली मैं पैटर्न आपको समझा रहा हूँ।
तो यहाँ पर आप कहाँ शुरू करोगे, since y equal to e to the power minus 3x। अब चूंकि आपको पता है कि दो बार डिफ्रेंशिएशन है, इसमें एक बार डिफ्रेंशिएशन है, तो निकाल लो भैया। देयरफॉर अब मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ dy by dx। अवकलन ही तो करना है, इसमें प्रॉब्लम किसको है पता है, जिसको डिफ्रेंशिएशन नहीं आता। और ऐसा तो हो नहीं सकता कि इस चैप्टर में पहुंचने के बाद आपको डिफ्रेंशिएशन ना आता हो। नहीं आता तो सॉल्यूशन है आपके पास, पीछे जाके मेरे वीडियो शुरू से देखो, जहां मैंने डिफ्रेंशिएशन का हेडिंग डाला वहां से स्टार्ट करो, फिर जीरो से। वैसा नहीं होना नहीं चाहिए। ये हो जाएगा -3 e to the power minus 3x। ये एक बार अवकलन करने से ऐसा हो गया। अब इसको हम करते हैं अगेन डिफ्रेंशिएशन, अगेन डिफ्रेंशिएट करें तो क्या हो जाएगा d2y by dx square और इक्वल माइनस इंटू माइनस आके प्लस हो जाएगा, तो प्लस 9 6 9 9 है ना, 9 e to the power minus 3x, ये हो गया। देयरफॉर अब हम क्या करें, कुछ मत करो, जो प्रूफ करने के लिए दिया है उसको लेफ्ट हैंड साइड में पुट कर लो। तो therefore d2y by dx square plus dy by dx minus 6y equal, यहाँ वैल्यू को पुट कर दो, तो d2y by dx square का वैल्यू यह है 9 e to the power minus 3x और plus dy by dx का वैल्यू यह है, तो माइनस हो जाएगा यहाँ पर, उसका वैल्यू माइनस में है तो माइनस हो जाएगा minus 3 e to the power minus 3x और माइनस 6x, तो माइनस 6y, sorry y का वैल्यू कितना है e to the power minus 3x, e to the power minus 3x ये होगा। That equal solve करेंगे तो 9 में 3 माइनस होगा तो 6 e to the power minus 3x और यहाँ से minus 6 e to the power minus 3x, यहाँ से दोनों इक्वल हैं, देखो ये कैंसिल आउट होएगा, इक्वल टू 0 प्रूफ। कुछ नहीं रखा है इसमें, बहुत आसान है। क्या करना है आप मेथड समझ गए। इतना कैलकुलस, इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन करके आप यहाँ तक पहुँचे हो कि ये सब टाइम पास काम है, ठीक है। आगे चल के कुछ डिफिकल्ट होगा, बाकी मैंने स्टार्टिंग में आपको इंट्रोडक्शन में ही बता दिया कि डिफरेंशियल इक्वेशन एक्चुअल में पीछे की पूरी पढ़ाई का रिवीजन है, बस कौन से क्वेश्चन में क्या करना है आपको समझना है। तो वेरिफिकेशन वाले क्वेश्चन आपको समझ में आ गए। वेरीफाई करने वाले क्वेश्चन में जो फंक्शन दिया रहेगा उसको लेकर डिफ्रेंशिएट करना है और जिसको वेरीफाई करने के लिए दिया गया है उसमें पुटअप कर देना है। यदि वह उसको संतुष्ट करता है तो वेरीफाई कर दिया, यदि संतुष्ट नहीं करता है तो वेरीफाई नहीं हुआ, not verified लिख दोगे लास्ट में। यदि ये 0 ही नहीं आता, मान लो 2 आ जाता, तो लास्ट में लिखते हैं कि the given equation is not a solution of this, the given function is not a solution of this equation, दिया गया फलन इस समीकरण का हल नहीं है, ऐसा लिख देते हैं आप। ओके, तो ये हो गया हमारा वेरिफिकेशन करना। अब नेक्स्ट पैटर्न के क्वेश्चन पर लेके चलता हूँ, वेरीफाई वाले क्वेश्चन आपसे बन जाएंगे।
ये वेरिफिकेशन वाले क्वेश्चन हुए। अब क्या है, फॉर्मेशन ऑफ Differential Equation. हालांकि मैं जो अभी आपको हेडिंग पर पढ़ा रहा हूँ फॉर्मेशन ऑफ Differential Equation ही है, तो फॉर्मेशन ऑफ Differential Equation के अंतर्गत ही ये सब आता है, लेकिन इसको हम अब दूसरे पैटर्न पर क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए नेक्स्ट पैटर्न क्या होगा हमारे क्वेश्चन का। अब क्या करना है, Differential Equation फॉर्मेट करना है, ठीक है। If y equal to mx, ये एक इक्वेशन है, ये स्ट्रेट लाइन के इक्वेशन है। If y equal to mx तो then form a differential equation, then form a differential equation। मतलब क्या हुआ हिंदी में इसका, यदि y equal to mx हो तो इसके लिए एक अवकल समीकरण की स्थापना कीजिए या एक अवकल समीकरण आप बनाइए। ओके, अब यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण बात पर मैं डिस्कस कर रहा हूँ, ध्यान से सुनना। जैसे आपको कोई फंक्शन दिया है और उस फंक्शन को लेके आपको Differential Equation बनाना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना आप। ये एक्चुअल में फॉर्मेशन ऑफ Differential Equation, अभी तो आपने एक रिलेशन को वेरीफाई किया कि वो उसका सॉल्यूशन था कि नहीं। अब हमको यहाँ पर एक नया Differential Equation क्रिएट करना है। तो सवाल ये है, सबसे बड़ा क्वेश्चन स्टूडेंट के दिमाग में आता है कि सर मैं इसको कितने बार डिफ्रेंशिएट करूं, मैं कैसे जानूंगा कि मैं एक बार करूं कि दो बार करूं कि तीन बार करूं, 10 बार करूं। नेचुरली इस चीज़ को जो स्टूडेंट समझ गया उसको Differential Equation बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो इस बात को नहीं समझा, जो स्टूडेंट इस बात को नहीं समझा, उसको Differential Equation बनाने में बहुत परेशानी होती है। तो क्या है इसका बेसिक कॉन्सेप्ट, आपको इतने बार उसको डिफ्रेंशिएट करना है कि वहाँ जो आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है, मतलब वहाँ पर एक जो नियतांक है वो Differential Equation से गायब हो जाए। आपको इतने बार डिफ्रेंशिएट करते रहना है कि आपके Differential Equation के फाइनल रिजल्ट में कोई कांस्टेंट मत हो, कोई नियतांक मत हो। जैसे यहाँ पर कांस्टेंट क्या है, देखो यहाँ पर कांस्टेंट है कौन, m। तो आप जब इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो m को रिमूव करेगा, माने आपका पर्पस अवकलन करने के साथ साथ उसमें जितने कांस्टेंट है उनको वहां से भगाना है। तो मैं दो चार क्वेश्चन लेता हूं, उसके बाद आपकी पूरी प्रैक्टिस हो जाएगी कि कैसे उसको क्रिएट किया जाता है। ओके, चलिए तो अपने क्वेश्चन को लेते हैं और सॉल्व करते हैं अपन। सिंस हमको क्वेश्चन यहां से लिखता हूं, since y equal to mx, now differentiate, अवकलन करने पर dy by dx equal to क्या हो जाएगा, m हो जाएगा, क्योंकि x तो क्या है, कांस्टेंट है। तो जैसे आप इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो यहाँ पर क्या होगा, ये m बस बचेगा, कांस्टेंट हो जाएगा। यह रिलेशन नंबर फर्स्ट है। अब इसी में इसको पुटअप कर देंगे। मैं क्या बोला, m के वैल्यू को भगाना है यहाँ से, m नहीं होना चाहिए, कांस्टेंट नहीं होना चाहिए। तो देयरफॉर देखो दो दो लाइन का क्वेश्चन है लेकिन है बहुत इंपॉर्टेंट।
बहुत इंपॉर्टेंट है। M का वैल्यू अब यहाँ पर पुटअप कर दो इक्वेशन फर्स्ट में, तो y equal to क्या हो जाएगा, m का वैल्यू ये, तो dy by dx into x, dy by dx into x ये हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो इसको आपको जीरो के रूप में लिखना है, तो इसको इधर मैं ट्रांसफर कर दूं तो ऐसा लिख सकता हूँ x dy by dx, इसको इधर ट्रांसफर कर दूं माइनस y equal to 0। यह डिफरेंशियल इक्वेशन है। अब देखो इसमें डिफरेंशिएशन के फॉर्म में भी आ गया आपका फंक्शन और m भी गायब हो गया। तो ये इसका आंसर है x into dy by dx minus y equal to 0। Okay, ये सब NCERT के क्वेश्चन है, बहुत सेलेक्टिव क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना इसको। तो ये है डिफरेंशियल इक्वेशन को फॉर्मेट करना। कुछ और क्वेश्चन की प्रैक्टिस करा रहा हूं मैं आपको, इसको ध्यान से देखो एक बार आप। Okay, now next question. Next question is, सब अब क्वेश्चन के स्टेटमेंट नहीं लेना, फॉर्म है डिफरेंशियल इक्वेशन, सबका मतलब वही है, y equal to a sin x plus b, y equal to a sin x plus b, y equal a sin x plus b। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से समझना। ये हमारे पास एक फंक्शन है और इस फंक्शन को हमको क्या करना है, डिफरेंशियल इक्वेशन के फॉर्म में क्रिएट करना है। ओके, चलो स्टार्ट करो, किस तरह से करेंगे। पर्पस समझ में आ गया आपको। यहाँ पर कौन कौन आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है, यहाँ पर कांस्टेंट है कौन कौन, ए और बी, ये दोनों को भगाना है। इतने बार डिफ्रेंशिएट करना है आपको, आपके ऊपर है कि ए बी आपको मत दिखे फाइनल आंसर में, वो आपको आंसर फाइनल आंसर हो गया। तो चलो इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, now solution, since y equal a sin x plus b, y equal to a sin x plus b। अब इसको आप डिफ्रेंशिएट कर दो, डिफ्रेंशिएट करोगे तो dy by dx equal to, देखो a यहाँ पर एक कांस्टेंट है और साइन का डिफ्रेंशिएशन है, यहाँ पर x plus B में या तो जीरो हो जाएगा 1, तो इसका हो जाएगा cos x plus b। एक बार डिफ्रेंशिएट करने से ये हो गया, जैसे एक बार डिफ्रेंशिएट करोगे इस फॉर्म में आ जाएगा, लेकिन अब इसमें तो कुछ हुआ ही नहीं। अगेन डिफ्रेंशिएट करो, अगेन डिफ्रेंशिएट करोगे d2y by dx square equal to, अब यहाँ पर देखो माइनस हो जाएगा, माइनस ए और साइन का क्या हो जाएगा, ए कास का साइन, ये हो जाएगा साइन एक्स प्लस बी।
तो dy by d x equal to a cos इतना हो गया और डबल डिफ्रेंशिएट किया तो इतना हो गया। अब देखो इस क्वेश्चन के साथ इसका कंपैरिजन करो तो आपको पता चलेगा that implies, पूरा एडजस्टमेंट पर बहुत दिमाग लगाने वाला मजा आता है इस क्वेश्चन को बनाने में, एडजस्टमेंट वाला काम है। अब आप सोचोगे कि सर इसको मैं 3 बार करूं, 4 बार करूं, 10 बार करूं, साइन का कास, कास का साइन, साइन का कास, कास का कास होते रहेगा, वहां से ए भी तो गायब होने ही वाला नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं है, यहीं पर आपको इस बात को वॉच करना है कि ये आप देखो ये क्वेश्चन बन गया, ये क्वेश्चन है आपका a sine x plus b, a sine x plus b, ये माइनस को छोड़ दें तो काहे का वैल्यू है, ये y का वैल्यू है। तो अब उसकी जगह में हम क्या लिख सकते हैं, y लिख सकते हैं। तो that equal to minus a into ये हो गया y, that implies इसको इधर ट्रांसफर कर दो तो ये हो जाएगा d2y by d x square plus a y equal to 0। तो ये डिफ्रेंशियल इक्वेशन हो गया। हाँ ए के साथ रहेगा ना, सॉरी अभी कहाँ से होता है ये, तो ए यहाँ पर वही मैं भी देख रहा था, ए नहीं रहेगा ना भाई, क्योंकि ये पूरे का वैल्यू है, पूरे इतने का वैल्यू है y, ये रहता तब तो इक्वेशन बने नहीं सकता है। ये हो गया इसका आंसर, ये डिफरेंशियल इक्वेशन हो गया d2y by d x square plus y equal to 0। यहाँ पर एक मज़ेदार बात बता रहा हूँ आपको, इसको इंटीग्रेशन करोगे तो ये फॉर्मेट होएगा, अपने आप उस तरह से फॉर्मेट है, आगे हम उसी को पढ़ेंगे। तो यह है डिफरेंशियल इक्वेशन को फॉर्म करना। चलिए कुछ और क्वेश्चन देखते हैं, दो चार अच्छे क्वेश्चन की आपको प्रैक्टिस करा दूं, उसके बाद आपको लगेगा कि तो बिल्कुल ऐसी है, और सही में ये बहुत आसान है, बस आपको अवकलन में प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। Find the differential equation of the family this, ये सब आर्टिकल और अच्छे क्वेश्चन को मैं आपको करा रहा हूँ पहले। X upon a plus y upon b equal to 1, ये स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन है, आपको पता है, और इस स्ट्रेट लाइन के इक्वेशन को हमको बनाना है यहाँ पर डिफरेंशियल इक्वेशन, इसका डिफरेंशियल इक्वेशन क्रिएट करना है। तो कैसे होगा, आप इक्वेशन को ले लोगे, डिफरेंशिएट करोगे, काम तो उतना ही है बस। तो हो गया since x upon a plus y upon b equal to 1, now differentiate. आपको मैं वर्किंग स्टेप बताया ना, कुछ नहीं करना है, आपको फंक्शन मिला तुरंत आप उसको अवकलन करना शुरू कर दो। तो now differentiate x का कितना हो जाएगा 1, x का now differentiate with respect to x, ध्यान रखना मैं कंप्लीट नहीं लिख रहा हूँ कि x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है। तो x का 1 हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 1 अपान ए प्लस यहाँ पर 1 अपान बी कांस्टेंट है, y का हो जाएगा dy by D x और ये कितना हो जाएगा 0। इस प्रकार से एक बार डिफ्रेंशिएट करने से ये इस कंडीशन में आ गया, क्लियर। अब इसका हम अगेन डिफ्रेंशिएट करें, now again differentiation, पुनः अवकलन करने पर, तो दोबारा आप अवकलन करोगे, एक बार लिख देता हूँ d by d x of 1 upon a plus 1 upon b d2y d2y by dx square equal to 0, that implies, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, कांस्टेंट है 0 हो जाएगा, इसका हो जाएगा 1 अपॉन बी, अभी से डबल कर दिया इसको मैं, अभी तो होगा, असल में मैं डायरेक्ट करने वाला था, मैं एक बार लिख दिया इसको जरूर, लेकिन डायरेक्ट करने वाला था, उतना आप समझ सकते हो, आसान है। 1 अपॉन बी और into d2y by dx square equal to 0, that implies इसको उधर ट्रांसफर कर दो, 0 हो जाएगा, तो d2y by dx square equal to 0। देखो इस रिलेशन से पूरा का पूरा कांस्टेंट गायब हो गया। यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम हो गया, 1 upon a plus 1 upon b dy by dx, answer दूसरा दिया है, आंसर यही आएगा, आंसर बुक में मिसप्रिंट है, ये आंसर यही आएगा, नो डाउट आंसर यही आएगा, यही आंसर है। मतलब यहाँ पर कई बार बुक में मिसप्रिंट रहता है आंसर, हालांकि NCERT का क्वेश्चन, यहाँ पर कांस्टेंट गायब हो गया और वो डिफ्रेंशिएशन के फॉर्म में आ गया, मतलब यही इसका आंसर है d2y by dx square. ये इस तरह से आप इसको सॉल्व करोगे। क्लियर? एक आता करें, चलो एक और करते हैं, उसके बाद हो जाएगा। ये आर्टिकल पैटर्न का हिसाब समझा देता हूं मैं आपको। ये क्वेश्चन है सर्कल का इक्वेशन, मैं सब स्टैंडर्ड इक्वेशन को ही आपको बता रहा हूँ। स्टैंडर्ड इक्वेशन मतलब जो जनरल इक्वेशन है, जैसे इससे पहले मैं आपको स्ट्रेट लाइन का बताया, ये ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन है, ये भी स्ट्रेट लाइन है। तो इस तरह के क्वेश्चन आपसे बन जाए तो आसान क्वेश्चन बन जाता है, क्योंकि मैं हर बार आपको क्लास में एक डिस्कस करता हूँ, आप ध्यान देते होंगे कि मुझे देखो mathematics में नंबर ऑफ क्वेश्चन तो अनलिमिटेड है, लेकिन लहें अनलिमिटेड कोई मतलब नहीं। यह एक इतना मज़ेदार सब्जेक्ट है कि जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको बता रहा हूँ कि बचपन में हमारे टीचर ने हमको जोड़ना घटाना सिखा दिया, क्या पता वो कौन कौन से डिजिट को लेके हमको जोड़ना घटाना सिखाए, कभी कुछ ले लिया, कभी कुछ ले लिया, या बुक में दिया था उसको ले लिया। लेकिन धीरे धीरे आज हमारी स्थिति कैसी हो गई कि हमको कोई भी नंबर देगा तो हम उसको जोड़ देंगे। क्या हमारे टीचर ने उस नंबर को जोड़ना उस समय हमको सिखाया था जब हम प्राइमरी मीडियम स्कूल में पढ़ते थे? बिल्कुल नहीं। उन्होंने आज हम जो जोड़ते हैं उनका कभी नाम भी नहीं लिया था, लेकिन क्या हुआ, हमको जोड़ना सिखाया था, हमको उसने एडिशन सिखाया था और हम जोड़ना सीख गए। जैसे किसी आदमी को तैरना सिखा दिया जाए तो जिस तालाब में तैरना सिखाया गया था क्या वो उसी तालाब में तैर पाएगा? नहीं, उसके बाद वो कहीं भी तैर पाएगा।
That means यहाँ पर किसी चीज़ को लर्न करना, सीखना इंपॉर्टेंट होता है। तो सीख गया यदि कोई आदमी, जैसे आपको डिफ्रेंशिएशन करना सीख गया, कभी कभी हमारे दिमाग को जोड़ना हम इतना आसानी से कर लेते हैं, डिफ्रेंशिएशन तो सब नहीं कर पाते सर। इसका कारण है हम इतने बार जोड़े, इतना प्रैक्टिस किए बचपन में कि जोड़ना हमारे लिए एक बहुत कॉमन वर्क हो गया, लेकिन हम डिफ्रेंशिएशन उतने बार नहीं किए, हमने डिफ्रेंशिएशन पर उतना टाइम नहीं दिया, तो हमारा उस लेवल में कमांड नहीं हो पाया। बस सीधी सी बात है और कुछ नहीं। इसलिए कभी भी किसी भी क्वेश्चन को आप उसको हमेशा, मेरा दोनों सब्जेक्ट में मेरा जोर होता है, हमेशा आप सोचते होंगे एक क्लास में मैं दसों बार कॉन्सेप्ट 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 करते रहता हूँ। इसका मतलब यही है कि आप लर्न करो, उसको सीखो, ना कि उस क्वेश्चन को तैयार करो। ऐसा नहीं कि हमारे बचपन में हमारे टीचर ने जो हमको जोड़ना सिखाया था हम उसी नंबर पर उसको जोड़ पाएंगे। उसने हमको जोड़ना सिखा दिया और हम जोड़ने लगे, हम एडिशन करने लगे, ऐसा है, ठीक है। तो ये आपको समझना है कि हम भाई ऐसे क्वेश्चन को कैसे बनाते हैं। तो सर ने बताया था कि ऐसे क्वेश्चन को लेकर हम डिफ्रेंशिएट करते हैं, तब तक डिफ्रेंशिएट करते हैं जब तक वहां से कांस्टेंट गायब ना हो जाए। बस ये कॉन्सेप्ट हो गया, आप करते रहो, आप डिफ्रेंशिएशन आपको आता है। चलिए तो अब इसको डिफ्रेंशिएट करें अपन। Now its solution, x square plus y square equal to a square. Now differentiate, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो 2x, only 2x, x के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं, लिख दूं क्या, differentiate with respect to x, x के सापेक्ष अवकलन करने पर 2x plus 2y dy by dx equal to 0। 0 तो ऐसे ही गायब हो गया इसमें, ठीक है, तो 0 ऐसे ही गायब हो गया इसमें, लेकिन हमको इसको क्या करना है, x और y के फॉर्म में लाना है। आंसर क्या दिया इसका, कांस्टेंट तो गायब हो गया, तो अब ये इसका सॉल्यूशन हो जाएगा। अरे बहुत आसान क्वेश्चन हो गया, तो मैं देखा थोड़ा डिफिकल्ट होगा सोच रहा था। अब 2 को डिवाइड कर दो पूरा इक्वेशन में, पूरा इक्वेशन में 2 को डिवाइड हो रहा है, तो x plus y dy by dx equal to 0, ये इसका आंसर हो गया। बस यही आंसर दिया है। या dy by dx generally हम इसको शुरुआत में लिखते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो कोई रूल नहीं है, फिर भी y क्योंकि इसको डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखते हैं, dy by dx plus x equal to 0, ये आंसर हो गया। इस तरह से अब आप समझ गए होंगे कि डिफरेंशियल इक्वेशन क्रिएट करना बहुत आसान काम है। तो मैं आज ही बहुत सारे टॉपिक नहीं पढ़ा रहा हूँ, आज मैंने एक पढ़ाया, ध्यान से सुनो, डिफरेंशियल इक्वेशन क्या होता है, डिफरेंशियल इक्वेशन का ऑर्डर और डिग्री हम कैसे पहचानते हैं, फिर यदि हमारे पास कोई फंक्शन हो उसकी सहायता से किसी डिफरेंशियल इक्वेशन को कैसे सेटिस्फाई करते हैं, फिर हमने देखा फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन की अवकल समीकरण की स्थापना कैसे करते हैं, उसको कैसे बनाते हैं। यहाँ तक हमारा फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हो गया।
अब हम इसके सेकंड पार्ट में पढ़ेंगे solution of the differential equation. मतलब इस फॉर्म में आपको क्वेश्चन दिया रहेगा और उसको आपको सॉल्व करके आंसर लाना है y के फॉर्म में। ओके, तो ये हमारा नेक्स्ट पार्ट होगा। बहुत जल्दी, बहुत जल्दी हो सके तो आज कल में ही आपको मिलेगा। बहुत तेज़ी से मैं आपको इसको कंप्लीट करा दूंगा क्योंकि आप पीछे का सब किए हुए हो। और फिर लास्ट में मेरा मैसेज है कि पीछे रिवीजन करिए। आप जितना नए टॉपिक के लिए एक्साइटेड रहते हैं उतना ही एक्साइटमेंट आपका इस बात के लिए होना चाहिए कि मेरे प्रीवियस टॉपिक में कितने कमांड हैं। ये दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ज़रूरी है। यदि पीछे मेरा अच्छा कमांड नहीं है तो नए के लिए मेरे को कुछ मतलब नहीं है, वो कोई काम का ही नहीं है। तो आप कैलकुलस को एक बार अच्छा रिवाइज कर लीजिए तो आपको डिफरेंशियल इक्वेशन में बहुत मजा आने वाला है। आगे का जो टॉपिक है वो कंप्लीट आपका कैलकुलस का रिविजन है। Okay, thank you.